कबूतरों का घरा क्या जूही और कृष्णा का प्यार पूरा हो पाया। चांद की धुंधली रोशनी में सभी एक दूसरे की सांसें महसूस करने की कोशिश कर रहे थे। उन्हें तो यह भरोसा भी नहीं हो रहा था कि वे जीवित बचे हैं, पर ऊपर नीला आकाश देखकर और पैरों के नीचे जमीन का एहसास कर उन्हें लगा था कि वह बाढ़ के प्रकोप से बच गए। बाढ़ में कौन बह कर कहाँ गया, कौन बचा, किसी को कुछ पता नहीं था। इन बचने वालों में कुछ ऐसे भी थे जिनके अपने देखते ही देखते उनके सामने जल में समाधि ले चुके थे और बचे लोग अब विवश थे हर दुख झेलने के लिए। जाने और कितना बरसेगा बादल, किसी ने दुख से कहा था। ये कहो कि जाने कब पानी उतरेगा और हम वापस घर लौटेंगे। ये दूसरी आवाज सबको सांत्वना दे रही थी। घर भी बचा होगा कि नहीं, कौन जाने, तीसरे ने कहा था। इस समय उस टापू पर जितने भी लोग थे वे सभी अपने बच जाने को किसी चमत्कार से कम नहीं मान रहे थे और सभी आपस में एक दूसरे के साथ नई पहचान बनाने की चेष्टा कर रहे थे। अपना भय और दुख दूर करने के लिए यह उन सभी के लिए जरूरी भी था। चांद बादलों के साथ लुका छिपी खेल रहा था, जिससे वहां गहन अंधकार छा जाता था। तानी ने ठंड से बचने के लिए थोड़ी लकड़ियां और पत्तियां शाम को ही जमा कर ली थीं। उसने सोचा, आग जल जाए तो रोशनी हो जाएगी और ठंड भी कम लगेगी। अतः उसने अपने साथ बैठे हुए एक बुजुर्ग से माचिस के लिए पूछा तो वह जेब टटोलता हुआ बोला, है तो पर गीली हो गई है। वह जेब टटोलता हुआ बोला, है तो पर गीली हो गई है। तानी ने अफसोस जाहिर करने के लिए लंबी सांस भर ली और कुछ सोचता हुआ इधर उधर देखने लगा। उस वृद्ध ने माचिस निकालकर उसकी ओर विवशता से देखा और बोला, कच्चा घर था ना हमारा, घुटनों तक पानी भर गया तो भागे और बेटे को कहा, जल्दी चल। पर वह तानी एक पत्थर उठाकर उस बुजुर्ग के पास आ गया था। वृद्ध ने एक आह भर कर कहना शुरू किया, मुझे बेटे ने कहा कि आप चलो, मैं भी आता हूँ। सामान उठाने लगा था, जाने कहाँ होगा, होगा भी कि बह गया होगा। इतनी देर में तानी ने आग जलाने का काम कर दिया था और अब लकड़ियों से धुआं निकलने लगा था। लकड़ियां गीली हैं, देर से जलेंगी, तानी ने कहा। कृष्णा थोड़ी दूर पर बैठा निर्विकार भाव से ये सब देख रहा था। अंधेरे में उसे बस परछाइयां दिख रही थीं और किसी भी आहट को महसूस किया जा सकता था, लेकिन उसके उदास मन में किसी तरह की कोई आहट नहीं थी। अपनी आंखों के सामने उसने माता पिता और बहन को जलमग्न होते देखा था, पर जाने कैसे वह अकेला बचकर इस किनारे आ लगा था। पर अपने बचने की उसे कोई खुशी नहीं थी, क्योंकि बार बार उसे यह बात सता रही थी कि अब इस भरे संसार में वह अकेला है।
और अकेला वह कैसे रहेगा। लकड़ियों के ढेर से उठते धुएं के बीच आग की लपट उठती दिखाई दी। कृष्णा ने उधर देखा, एक युवती वहां बैठी अपने आंचल से उस अलाव को हवा दे रही थी। हर बार जब आग की लपट उठती तो उस युवती का चेहरा उसे दिखाई दे जाता था, क्योंकि युवती के नाक की लोंग चमक उठती थी। कृष्णा स्वामी ने एक बार जो उस युवती को देखा तो न चाहते हुए भी उधर देखने से खुद को रोक नहीं पाया था। अनायास ही उसके मन में आया कि शायद किसी अच्छे घर की बेटी है, पता नहीं इसका कौन कौन बचा होगा। उस युवती के अथक प्रयास से अचानक धुएं को भेद कर अब आग की मोटी मोटी लपटें खूब ऊंची उठने लगी और उन लपटों से निकली रोशनी किसी हद तक अंधेरे को भेदने में सक्षम हो गई थी। भीड़ में खुशी की लहर दौड़ गई। कृष्णा के पास बैठे व्यक्ति ने कहा, मौत के पास आने के अनेक बहाने होते हैं, लेकिन उसे रोकने का एक भी बहाना इंसान के पास नहीं होता। जवान बेटे बहू थे हमारे, देखते ही देखते तेज धार में दोनों ही बह गए। कृष्णा उस अधेड़ व्यक्ति की आपबीती सुनकर द्रवित हो उठा था। आंच और तेज हो गई थी। थोड़े आलू होते तो इसी अलाव में भून जाते, बच्चों के पेट में कुछ पड़ जाता। एक कमजोर सी महिला ने कहा, उन्हें भी भूख की ललक उठी थी। इस उम्र में भूखा रहा भी तो नहीं जाता है। आग जब अच्छी तरह से जलने लगी तो वह युवती उस जगह से उठकर कुछ दूरी पर जा बैठी थी। कृष्णा भी थोड़ी दूरी बनाकर वहीं जाकर बैठ गया। कुछ पलों की खामोशी के बाद वह बोला, आपने बहुत अच्छी तरह अलाव जला दिया है, वरना अंधेरे में सब घबरा रहे थे। जी, युवती ने धीरे से जवाब में कहा, मैं कृष्णा स्वामी डॉक्टरी पढ़ रहा हूँ। मेरा पूरा परिवार बाढ़ में बह गया और मैं जाने क्यों अकेला बच गया। कुछ देर खामोश रहने के बाद कृष्णा ने फिर युवती से पूछा, आपके साथ में कौन है? कोई नहीं, सब समाप्त हो गए। और इतना कहने के साथ वह हुलस कर रो पड़ी। धीरज रखिए, सबका दुख यहाँ एक जैसा ही है। और उसके साथ वह अपने आप को भी सांत्वना दे रहा था। अलाव की रोशनी अब धीमी पड़ गई थी। अपनों से बिछड़े सैकड़ों लोग अब वहां एक नया परिवार बना रहे थे। एक अनोखा भाईचारा, सौहार्द और त्याग की मिसाल स्थापित कर रहे थे। अगले दिन दोपहर तक एक हेलीकॉप्टर ऊपर मंडराने लगा तो सब खड़े होकर हाथ हिलाने लगे। बहुत जल्दी खाने के पैकेट उस टीले पर हेलीकॉप्टर से गिरना शुरू हो गए। जिसके हाथ जो लग रहा था वह उठा रहा था। उस समय सब एक दूसरे को भूल गए थे, पर हेलीकॉप्टर के जाते ही सब एक दूसरे को देखने लगे। अफरा तफरी में कुछ लोग पैकेट पाने से चूक गए थे तो कुछ के हाथ में एक की जगह दो पैकेट थे।
जब सब ने अपना खाना खोला तो जिन्हें पैकेट नहीं मिला था उन्हें भी जा कर दिया। कृष्णा उस युवती के नजदीक जाकर बैठ गया। अपना पैकेट खोलते हुए बोला, आपको पैकेट मिला या नहीं? मिला है, वो धीरे से बोली। कृष्णा ने आलू पूरी का कौर बनाते हुए कहा, मुझे पता है कि आपका मन खाने को नहीं होगा, पर यहाँ कब तक रहना पड़े कौन जाने। और इसी के साथ उसने पहला निवाला उस युवती की ओर बढ़ा दिया। युवती की आंखें छल छल आईं। धीरे से बोली, उस दिन मेरी बारात आने वाली थी। सब शादी में शरीक होने के लिए आए हुए थे। फिर देखते ही देखते घर पानी से भर लिए आए हुए थे। फिर देखते ही देखते घर पानी से भर गया। युवती की बातें सुनकर कृष्णा का हाथ रुक गया। अपना पैकेट समेटते हुए बोला, कुछ पता चला कि वे लोग कैसे हैं? युवती ने कठिनाई से अपने आंसू पोंछे और बोली, कोई नहीं बचा है। बचे भी होंगे तो जाने कौन तरफ हों। पता नहीं मैं कैसे पानी के बहाव के साथ बहती हुई इस टीले के पास पहुंच गई। कृष्णा ने गहरी सांस भरी और बोला, मेरे साथ भी तो यही हुआ है। जाने कैसे अब अकेला रहूंगा इतनी बड़ी दुनिया में, एकदम अकेला। इतना कहकर वह भी रोना सा हो उठा। दोनों के दर्द की गली में कुछ देर खामोशी पसरी रही। अचानक युवती ने कहा, आप खा लीजिए। युवती ने अपना पैकेट भी खोला और पहला निवाला बनाते हुए बोली, मेरा नाम जूही सरकार है। कृष्णा आंसू पोंछकर हंस दिया। दोनों भोजन करने लगे। सैकड़ों की भीड़ अपना धर्म जाति भूल कर एक दूसरे को पूछते जा रहे थे और साथ साथ खा भी रहे थे। खाते खाते जूही बोली, कृष्णा, जिस तरह मुसीबत में हम एक हो जाते हैं वैसे ही बाकी समय क्यों नहीं एक हो कर रह पाते हैं? कृष्णा ने गहरी सांस ली और बोला, यही तो इंसान की विडंबना है। सेना के जवान दो दिन बाद आकर जब उन्हें सुरक्षित स्थानों पर लेकर चले तो कृष्णा ने जूही की ओर बहुत ही अपनत्व भरी नजरों से देखा। वह भी कृष्णा से मिलने उसके पास आ गई और फिर जाते हुए बोली, शायद हम फिर मिलें। रात होने से पहले सब उस स्थान पर पहुंच गए जहां हजारों लोग छोटे छोटे तंबुओं में पहले से ही पहुंचे हुए थे। उस खुले मैदान में जहां जहां भी नजर जाती थी बस रोते बिलखते लोग अपनों से बिछुड़ने के दुख में डूबे दिखाई देते थे। धीरे धीरे भीड़ एक के बाद एक कर उन तंबुओं में गई। पानी ने बहाकर कृष्णा और जूही को एक टापू पर फेंका था, लेकिन सरकारी व्यवस्था ने दोनों को दो अलग अलग तंबुओं में फेंक दिया। मीलों दायरे में बसे उस तंबुओं के शहर में किसी को पता नहीं कि कौन कहाँ से आया है। सब एक दूसरे को अजनबी की तरह देखते, लेकिन सभी की तकलीफ को बांटने के लिए सब तैयार रहते। सरकारी सहायता के नाम पर वहां जो कुछ हो रहा था और मिल रहा था वह उतनी बड़ी भीड़ के लिए पर्याप्त नहीं था। कुछ स्वयंसेवी संस्थाएं भी मदद करने के काम में जुटी थीं। वहां रहने वाले पीड़ितों के जीवन में अभाव केवल खाने कपड़े का ही नहीं बल्कि अपनों के साथ का अभाव भी था। उन्हें देखकर लगता था सब सांसें ले रहे हैं, बस। उस शरणार्थी कैंप में महामारी से बचाव के लिए दवाइयों के बांटे जाने का काम शुरू हो गया था। कृष्णा ने आग्रह करके इस काम में सहायता करने का प्रस्ताव रखा तो सबने मान लिया, क्योंकि वह मेडिकल का छात्र था और दवाइयों के बारे में कुछ कुछ जानता था। दवाइयाँ लेकर वह कैंप कैंप घूमने लगा। दूसरे दिन कृष्णा जिस हिस्से में दवा देने पहुंचा वहां जूही को देखकर प्रसन्नता से खिल उठा। जूही कुछ बच्चों को मैदान में बैठाकर पढ़ा रही थी। गीली जमीन को उसने ब्लैकबोर्ड बना लिया था। पहले शब्द लिखती थी, फिर बच्चों को उसके बारे में समझाती थी। कृष्णा को देखा तो वह भी खुश हो कर खड़ी हो गई। इधर कैसे आना हुआ? अरे इंसान हूँ तो दूसरों की सेवा करना भी तो हमारा धर्म है। ऐसे समय में मेहमान बनकर क्यों बैठे रहें? ये कहते हुए कृष्णा ने जूही को अपना बैग दिखाया। यह देखो, सेवा करने का अवसर हाथ लगा तो घूम रहा हूँ। फिर जूही की ओर देखकर बोला, आपने भी अच्छा काम खोज लिया है। कृष्णा की बातें सुनकर जूही हंस दी। फिर कहने लगी, ये बच्चे स्कूल जाते थे, मुसीबत की मार से बचे हैं। सोचा कि घर वापस जाने तक बहुत कुछ भूल जाएंगे। मेरा भी मन नहीं लगता था तो इन्हें लेकर पढ़ने पढ़ाने बैठ गई। किताब कापी के लिए संस्था वालों से कहा है। दोनों ने एक दूसरे की इस भावना का स्वागत करते हुए कहा, आखिर हम कुछ कर पाने में समर्थ हैं तो क्यों हाथ पर हाथ रख कर बैठे रहें। अब धीरे धीरे दोनों रोज मिलने लगे। जैसे जैसे समय बीत रहा था बहुत सारे लोग बीमार हो रहे थे। दोनों मिलकर उनकी देखभाल करने लगे और उनका आशीर्वाद लेने लगे। कृष्णा भावुक होकर बोला, जूही, इनकी सेवा करके लगता है कि हमने अपने माता पिता पा लिए हैं। एक साथ रहकर दूसरों की सेवा करते करते दोनों इतने करीब आ गए कि उन्हें लगा कि अब एक दूसरे का साथ उनके लिए बेहद जरूरी है और वह हर पल साथ रहना चाहते हैं। जिन बुजुर्गों की वे सेवा करते थे उनकी जुबान पर भी यह आशीर्वाद आने लगा था, जुग जुग जियो बच्चों, तुम दोनों की जोड़ी हमेशा बनी रहे। एक दिन कृष्णा ने साहस करके जूही से पूछ ही लिया, जूही, अगर बिना बराती के मैं अकेला दूल्हा बनकर आऊं तो तुम मुझे अपना लोगी? जूही का दिल धड़क उठा। वह भी तो इस घड़ी की प्रतीक्षा कर रही थी। नजरें झुकाकर बोली, अकेले क्यों आओगे? यहाँ कितने अपने हैं जो बराती बन जाएंगे। कृष्णा की आंखें खुशी से चमक उठी। अपने विवाह का कार्यक्रम तय करते हुए उसने अगले दिन कहा, पता नहीं जूही, अपने घरों में हमारा कब जाना हो पाए, तब तक इसी तंबू में हमें घर बसाना पड़ेगा। जूही ने प्यार से कृष्णा को देखा और बोली, तुमने कभी कबूतरों को अपने लिए घोंसला बनाते देखा है? कृष्णा ने उसके इस सवाल पर अपनी अज्ञानता जाहिर की तो वह हंसकर बताने लगी, कृष्णा, कबूतर केवल अंडा देने के लिए घोंसला बनाते हैं, वरना तो खुद किसी दरवाजे, खिड़की या झरोखे की पतली सी मुंडेर पर रात को बसेरा लेते हैं। हमारे पास तो एक पूरा तंबू है। कृष्णा ने मुस्कुराकर उसके गाल पर पहली बार हल्की सी चिकोटी भरी। उन दोनों के घूमने से पहले ही कच सी चिकोटी भरी। उन दोनों के घूमने से पहले ही कुछ आवाजों ने उन्हें घेर लिया था। कबूतरों के इन घरों में बारातियों की कमी नहीं है। तुम तो बस दावत की तैयारी कर लो, बाराती हाजिर हो जाएंगे। उन दोनों को एक अलग सुख की अनुभूति होने लगी। लगा माता पिता, भाई बहन सबकी प्रसन्नता के फूल जैसे इन लोगों के लिए आशीर्वाद में झड़ रहे हैं। Thank you so much for watching. अपशकुनी अवनी को पहली नज़र में ही दिल दे बैठा था अनन्या। अनन्या पार्किंग में अपनी कार खड़ी करके उतर ही रहा था कि सामने से स्कूटी से उतरती लड़की को देखकर ठगा सा रह गया। उस लड़की ने बड़ी अदा से हेलमेट उतारकर बालों को झटका तो मानो बिजली सी कौंध गई। उसके स्कूटी खड़ा कर आगे बढ़ने तक वह बड़े ध्यान से उसे देखता रहा। सलीके से पहनी हैंडलूम की साड़ी, कंधों तक लहराते काले बाल और एक एक कदम नापतौल कर रखती गरिमा से भरी चाल उसके व्यक्तित्व को अद्भुत आभा प्रदान कर रहे थे। अपनी मौसेरी बहन के बेटे चिरायु के जन्मदिन की पार्टी में शामिल होने के लिए अनन्य उत्सव रिजोर्ट आया था। वह लड़की भी उत्सव की ओर जा रही थी। अनन्या को कुछ और देर तक उसे निहारने का सुख मिल गया। उत्सव के गेट में घुसते ही वह लपक कर लिफ्ट की ओर दौड़ गई। जब तक अनन्या को होश आता, लिफ्ट ऊपर जा चुकी थी। अनन्या के पास अब इंतजार करने के अलावा दूसरा कोई चारा भी नहीं था। पहली बार उसे धीमी गति से चलने के कारण खुद पर गुस्सा आया।
जब वह तीसरी मंजिल पर पार्टी वाले हॉल में पहुंचा तो उसी लड़की को अपनी बहन सुजाता से बात करते देख हैरान रह गया। उसे देखते ही सुजाता खिलखिलाकर हंस दी। तुम शायद इसी की शिकायत कर रही हो, यही पीछा कर रहा था न तुम्हारा। ठहरो, अभी इसके कान पकड़ती हूँ, सुजाता नाटकीय अंदाज में बोली थी। मैं खुद कान पकड़ता हूँ दीदी, मैं किसी का पीछा नहीं कर रहा था। मैं तो चिरायु के जन्मदिन की पार्टी में आ रहा था। कोई मेरे आगे चल रहा हो तो मैं क्या करूं? मैं ऐसे दिलफेंक लड़कों के लटके झटके खूब समझती हूँ। जरा पूछिए इनसे कि ये महाशय मेरे पीछे ही क्यों चल रहे थे, तेज कदमों से चलकर मेरे आगे क्यों नहीं निकल गए थे। अनन्या, तुम्हें अवनी के इस सवाल का जवाब तो देना ही पड़ेगा। अब बोलो, क्या कहना है तुम्हारा? सुजाता को न्यायाधीश बनने में आनंद आने लगा था। ऐसा कोई नियम है क्या दीदी की सड़क पर किसी लड़की के पीछे नहीं चल सकते? अनन्या ने जवाब में सवाल खड़ा कर दिया। नियम तो नहीं है, पर इसे पीछा करना कहते हैं बच्चू, और इसके लिए दंड भुगतना पड़ता है। सुजाता मुस्कुराते हुए बोली। ठीक है, आपका यही निर्णय है तो मैं दंड भुगतने के लिए तैयार हूँ। अनन्या जोर से हंसा, पर तभी चिरायु आ धमका था और बात बीच में ही रह गई थी। मामा, कितनी देर से आए हो? मेरा गिफ्ट कहाँ है? चिरायु अनन्या की बाहों में झूल गया। अनन्या ने छोटा सा पैकेट निकालकर चिरायु को थमा दिया था। इतना छोटा सा गिफ्ट? चिरायु ने मुंह बनाया। खोल कर तो देख, आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। चिरायु ने बड़े यत्न से कागज में लपेटा हुआ पैकेट एक झटके में फाड़ा तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। ओह वाह, वीडियो गेम! मामा, आप सचमुच ग्रेट हो। पापा, देखो, अनु मामा मेरे लिए क्या लाए हैं। ध्रुव वीडियो गेम को देखने में व्यस्त हो गए। सुजाता भी दूसरे मेहमानों की आवभगत में जुट गई। अनन्या का ध्यान फिर पास ही बैठी अवनी की ओर आकर्षित हो गया। उसके लिए मानो अन्य अतिथि वहां होकर भी नहीं थे। उसका मन कर रहा था कि वह बस अवनी को निहारता रहे। एक दो बार कंखियों से देखते हुए उसकी दृष्टि अवनी से मिली तो लगा जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो। जन्मदिन का उत्सव समाप्त होते ही उसने सुजाता से पूछा, दीदी, कौन है वह? पहले तो उसे कभी नहीं देखा। किसकी बात कर रहा है तू? सब कुछ समझते हुए भी सुजाता मुस्कराए। वही जो आपसे मेरी शिकायत कर रही थी। अनन्या भी मुस्करा दिया। तुझे क्या करना है? तू तो विवाह के नाम से ही दूर भागता है। करियर बनाना है। जीवन में आगे बढ़ने के रास्ते में तो विवाह तो सबसे बड़ी बाधा है न।
सुजाता ने अनन्या के ही शब्द दोहरा दिए थे। पर दीदी अवनी को देखते ही मैंने अपना ख्याल बदल दिया है। पता नहीं क्या जादू है उसके व्यक्तित्व में। कुछ बताइए न उसके बारे में। यही तो रोना है। जिस अवनी को देखकर तुम सम्मोहित हुए हो उसने अपने चारों तरफ वैराग्य और वासना रहित ऐसा आवरण ओढ़ रखा है कि उस ऐसा आवरण ओढ़ रखा है कि उस तक पहुंचना कठिन ही नहीं असंभव है। और क्यों न हो, इस संसार ने भी तो उसके साथ ऐसा ही व्यवहार किया है। सुजाता का दर्दीला स्वर सुनकर अनन्या चौंक उठा। ऐसा क्या कर दिया संसार ने अवनी के साथ? क्षण मात्र में ही अब तक की सुनी हुई समस्त अनहोनी घटनाएं अनन्या के मानसपटल पर कौंध गई। पता नहीं तुम्हें याद है या नहीं, हमारे पुराने गौलीगुड़ा वाले घर के सामने डा निशीथ राय रहा करते थे। खूब याद है, अनन्या सुजाता की बात पूरी होने से पहले ही बोल उठा। हाँ, बचपन में बीमार पड़ने पर माँ उन्हीं के पास इलाज के लिए ले जाती थीं। वे हमारे दूर के रिश्ते के चाचा थे। अवनी उनकी बहन सुनंदा की छोटी बेटी है। लेकिन हुआ क्या उसके साथ? अनन्या उतावला हो बैठा। वो उसके बारे में सब कुछ जान लेना चाहता था। पाँच वर्ष पहले की बात है। अवनी का विवाह एक बड़े संपन्न परिवार में तय हुआ था। गोद भराई की रस्म के बाद जब वर पक्ष के लोग वापस लौट रहे थे तो उनकी कार को सामने से आते ट्रक ने टक्कर मार दी। उस दुर्घटना में भावी वर और उसके पिता दोनों की मौत हो गई। ओह, कितना अप्रत्याशित रहा होगा ये सब। अप्रत्याशित, ये कहो कि बिजली गिरी थी अवनी और उसके परिवार पर। अवनी तो पत्थर हो गई थी यह सब देखकर। उसके माता पिता सांत्वना देने गए थे पर वर पक्ष ने उनका मुंह भी देखना पसंद नहीं किया। बैठने के लिए पूछना तो दूर की बात है, सुजाता ने बताया। कितना संताप झेलना पड़ा होगा बेचारी को, अनन्या बुझे स्वर में बोला। दो माइनस तीन वर्ष इलाज करवाया गया अवनी का, तब कहीं जा कर वह सामान्य हुई। अब भी छोटी सी बात से डर जाती है। जैसे तुम उसके पीछे चल रहे थे पर उसको लगा कि तुम उसका पीछा कर रहे थे। कोई जोर से बोल दे या रात के सन्नाटे के उभरते स्वर सबसे वह छोटी बच्ची की तरह डर जाती है। माता पिता ने फिर से विवाह की कोशिश नहीं की की थी, पर उसके अपशकुनी होने की बात कुछ ऐसी फैल गई थी कि कोई तैयार ही नहीं होता था। माता पिता ने उसे बहुत प्रोत्साहित किया, ढाढ़स बंधाया, तब कहीं जाकर फिर से उसने पढ़ाई प्रारंभ की। अर्थशास्त्र में एमफिल करते ही यहाँ महिला कॉलेज में व्याख्याता बन गई। मुश्किल से छह माह हुए हैं यहाँ आए। कॉलेज के छात्रावास में ही रहती है, कहीं खास आना जाना भी नहीं है। कभी बहुत आग्रह करने पर हमारे यहाँ चली आती है। कितने दुख की बात है। जीवन ने उसके साथ बड़ा क्रूर उपहास किया है। अनन्या को उससे हमदर्दी हो आई थी। जीवन से अधिक क्रूर मजाक तो उसके अपनों ने किया है। दो बड़े भाई हैं, एक बड़ी बहन है। तीनों अपनी गृहस्थी में इतने मगन हैं कि छोटी बहन के संबंध में सोचते तक नहीं। मेरी बुआ यानी अवनी की माँ बिल्कुल अकेली पड़ गई हैं। एक और बीमार पति की तीमारदारी तो दूसरी और अवनी की समस्या, उनका हाल पूछने वाला तो कोई है ही नहीं। सुजाता का गला भर आया, आंखें भीग गईं। जो हुआ बहुत दुखद था, पर दीदी इसका अर्थ यह तो नहीं कि पूरा जीवन एक दुर्घटना की भेंट चढ़ा दिया जाए। अनन्या को अपनी बात कहने के लिए शब्द नहीं मिल रहे थे। तुम सही कह रहे हो अनन्या, पर यह सब उसे बताएगा कौन? अभी तक तो सबने उसके घावों पर नमक छिड़कने का ही काम किया है। एक दिन अचानक वह मुझसे मिलने चली आई। बातों ही बातों में पता चला कि तैयार होकर कॉलेज के लिए निकली तो कुछ छात्राएं उसके सामने पड़ गईं। अवनी को देखते ही वे आपस में ऊंचे स्वर में बातें करने लगी कि आज सवेरे सवेरे अवनी मैडम का मुंह देख लिया है, पता नहीं दिन कैसा गुजरेगा। ये बताते हुए वह रो पड़ी। सुजाता ने बताया, इस तरह कमजोर पड़ने से काम कैसे चलेगा? उन छात्राओं को तभी इतनी खरी खोटी सुनानी चाहिए थी कि फिर से ऐसी बेहुदा बात कहने का साहस न कर पाए। अनन्या क्रोध से भर उठा। कहना बहुत सरल होता है, अपनी ही बात ले लो। कुछ ही देर पहले तुम अवनी के व्यक्तित्व से पूर्णतया अभिभूत लग रहे थे, पर मुझे नहीं लगता कि यह सब कुछ जानने के बाद भी तुम्हारे मन में उसके प्रति वही भावनाएं होंगी। सुजाता व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोली, आपके इस प्रश्न का उत्तर अभी तो मेरे पास नहीं है। सब कुछ जानने समझने के लिए समय तो चाहिए न दीदी। अनन्या के हर शब्द में गहराई थी, अवनी के प्रति सहानुभूति थी। सुजाता बस मुस्कुरा कर रह गई थी। अनन्या के जाने के बाद सुजाता सोच में डूब गई। उसके मन में विचारों का तेजी से मंथन चल रहा था। कभी वह अनन्या के बारे में सोचती तो कभी अवनी के बारे में। कब तक यूं ही बैठी रहोगी, ढेरों काम पड़े हैं। तभी ध्रुव ने उसकी तंद्रा भंग की। क्या करूं, फिर वही कहानी दोहराई जा रही है। पता नहीं अवनी को कोई सहारा देने का साहस जुटा पाएगा या नहीं। निराश स्वर में बोल सुजाता उठ खड़ी हुई। इस चिंता में घुलना छोड़ दो सुजाता। अवनी पढ़ी लिखी है, समझदार है, आत्मनिर्भर है। धीरे धीरे अपने बलबूते जीना सीख जाएगी, ध्रुव ने समझाना चाहा था। कुछ माह भी नहीं बीते थे कि एक दिन अचानक ही शुभदा मौसी का फोन आ गया। इधर उधर की बात करने के बाद वे बोली, क्या कहूँ सुजाता, मन रोने को हो रहा है, पर सोचा पहले तुमसे बात कर लूं, शायद तुम ही कोई राह सुझा सको। क्या हुआ मौसी, सब खैरियत तो है? सुजाता बोली, मेरी कुशलता की इतनी चिंता कब से होने लगी तुम्हें? काश तुमने मुझे समय से सचेत कर दिया होता। क्या कह रही हो मौसी, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। सुजाता परेशान हो उठी। मैं उस मुई अवनी की बात कर रही हूँ, पता नहीं कब से प्रेमलीला चल रही है दोनों की। अब अनन्य जिद ठाने बैठा है कि विवाह करेगा तो अवनी से ही, नहीं तो कुंवारा रहेगा। मेरा विश्वास करो मौसी, मुझे तो इस संबंध में कुछ भी पता नहीं है, पर अनन्य तो कह रहा था कि वो अवनी से पहली बार चिरायु के जन्मदिन पर ही मिला था। उस समारोह में तो बहुत से लोग आमंत्रित थे। कहाँ क्या चल रहा था मैं कैसे बता सकती हूँ। ठीक है, मान ली तुम्हारी बात, पर अब तो कुछ करो। सुजाता, मेरा तो एक ही बेटा है, उसे कुछ हो गया तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी। शुभदा फोन पर ही रो पड़ी। ऐसा मत बोलो मौसी, ऐसा कुछ नहीं होगा। क्या पता इसमें भी कोई अच्छाई ही हो। सुजाता ने उन्हें ढाढ़स बंधाया। इसमें क्या अच्छाई होगी, मेरी तो सारी उमंगों पर पानी फिर गया। इससे तो अनन्य कुंवारा ही रह जाता तो मैं संतोष कर लेती। सुजाता, वादा कर कि तू अनन्या को समझा लेगी। ठीक है, मैं प्रयत्न करूंगी मौसी, पर कोई वादा नहीं करती। तुम तो जानती ही हो आजकल कौन किसकी सुनता है। जब अनन्या तुम्हारी बात नहीं मान रहा तो मेरी क्या मानेगा। सुजाता ने अपनी विवशता जताई थी। प्रयत्न करने में क्या बुराई है, तुझे तो बहुत मान देता है, शायद मान जाए। अपनी मौसी के लिए तू इतना भी नहीं करेगी, शुभदा ने जोर डालते हुए कहा था। क्यों शर्मिंदा करती हो मौसी, मैं अपनी ओर से पूरी कोशिश करूंगी। सुजाता ने शुभदा को आश्वस्त तो कर दिया, पर अति व्यस्तता के कारण अगले दो महीने तक अवनी और अनन्या से मिलने तक का समय नहीं निकाल पाए। पर एक दिन अचानक शुभदा मौसी को आया देख उसके आश्चर्य की सीमा न रही। आओ मौसी, तुम्हारा फोन आने के बाद व्यस्तता के कारण अनन्या से मिलने का समय ही नहीं निकाल पाए। मैं आज ही अनन्या से मिलने की कोशिश करूंगी। सुजाता मौसी को अचानक आया देख वह अचकचा कर बोली, अब उसकी कोई आवश्यकता नहीं बेटी, मैं तो उन दोनों के विवाह का निमंत्रण देने आई हूँ। अनन्या को बहुत समझाया बुझाया, लेकिन वह माना ही नहीं। पता नहीं उस जादूगरनी ने क्या जादू कर दिया, बेटे की जिद के आगे झुकना ही पड़ा। शुभदा मौसी भरे गले से बोली और निमंत्रण पत्र देकर उल्टे पांव लौट गईं। बहुत प्रयत्न करने पर भी उन्हें रोक नहीं पाई सुजाता। शायद वे अनन्या और अवनी के विवाह के लिए सुजाता को भी दोषी मान रही थीं। शुभदा मौसी तो निमंत्रण पत्र देकर चली गईं, पर सुजाता के मन में बेचैनी हो रही थी कि आखिर अनन्या क्यों अवनी के बारे में सब कुछ जानने के बाद विवाह के लिए राजी हो गया और अवनी कैसे अपनी पुरानी यादों को भूलकर विवाह के लिए तैयार हो गई। सुजाता ने अनन्या और अवनी से बात की तो दोनों ने ही कहा, दीदी, हम दोनों ने एक दूसरे को अच्छी तरह समझ लिया है। साथ ही हम ये भी समझ गए हैं कि शकुन अपशकुन कुछ नहीं होता। जीवन साथी अगर अच्छा हो तो जिंदगी अच्छी गुजरती है। अतः एक दूसरे को समझने के बाद ही हमने शादी का फैसला लिया है। सुजाता ने अपने में कई ताजगी का अनुभव किया। अनन्या और अवनी का विवाह बड़ी धूमधाम से संपन्न हुआ था। यह भी शुभदा मौसी किसी अशुभ की आशंका से सोते हुए भी चौंक जाती थीं। अनन्या और अवनी के विवाह को अब पाँच वर्ष का समय बीत चुका है। दो नन्हे मुन्नों के साथ दोनों अपनी गृहस्थी में कुछ ऐसे रमे हैं कि दीन दुनिया का होश ही नहीं है उन्हें। पर शुभदा मौसी हर परिचित को ये समझाना नहीं भूलती कि शकुन अपशकुन कुछ नहीं होता, यह तो केवल पंडों का फैलाया वहम है।